यूपी में तीन बड़े हादसे हुए हैं। ये हादसे मैनपुरी, मथुरा और कन्नौज में हुए हैं। मैनपुरी में एनएच इक्यावन पर रोडवेज बस की डीसीएम से टक्कर हो गई और हादसे में बस के परिचालक की मौत हो गई। आपको बता दें, इस दौरान करीब 20 यात्री घायल हुए हैं और घायलों को मैनपुरी के जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। UTTAR PRADESH में आज तीन जगहों पर ये सड़क हादसे हुए हैं, मथुरा, मैनपुरी और कन्नौज की ये तीनों तस्वीरें आपके सामने हैं। रोडवेज बस की डीसीएम से टक्कर हुई, उस दौरान हादसे में बस परिचालक की मौत, साथ ही हादसे में कई के हालत गंभीर होने के बाद उन्हें सैफई के लिए रेफर कर दिया गया है। साथ ही बताया जा रहा है कि बस का ड्राइवर नींद में था और इसी की वजह से ये हादसा हुआ। आपको ये भी बता दें कि हादसा थाना विछवा इलाके के एनएच इक्यावन पर सुल्तानगंज के निकट हुआ है। हादसे के बाद बस का ड्राइवर मौके से फरार, तो वहीं मथुरा यमुना एक्सप्रेस वे पर भी देर रात एक भीषण हादसा हुआ है। आपको बता दें, इस हादसे में चार लोगों की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि 25 के करीब लोग घायल बताए जा रहे हैं। नोएडा से भिंड ये बस चार प्राइवेट डबल डेकर बस गड़सौली के पास चौधरी ढाबे के पास अनियंत्रित हो गई मथुरा में, जिसकी वजह से ये हादसा हुआ है। तो वहीं आपको बता दें, घटना की जानकारी के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को उपचार के लिए आगरा भेजा गया है। फिलहाल पुलिस की जांच जारी है। तो वहीं कन्नौज में भी एक दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है। आपको बता दें, कन्नौज में अनियंत्रित तेज रफ्तार बोलेरो ने चार किशोरों को रौंद डाला। हादसे में चारों की मौके पर ही मौत हो गई। किशोरों को रौंदने के बाद बोलेरो गहरी खाई में भी जा गिरी। ग्रामीणों ने बोलेरो सवारों को पुलिस के हवाले कर दिया है। तिरवा कोतवाली के बच्छाजपुर गांव के पास ये दर्दनाक हादसा हुआ। वहीं हादसे के बाद गांव में कोहराम का माहौल बना हुआ है और गुस्से में ग्रामीणों ने रोड जाम कर दिया। UTTAR PRADESH में ये तीन जगह सड़क हादसे हुए हैं, मथुरा, मैनपुरी और कन्नौज। हालांकि मैनपुरी में सभी घायलों को अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है इलाज के लिए। कन्नौज में चार लोग सवार थे और उन चारों की मौके पर ही मौत हो गई। फिलहाल आज का दिन UTTAR PRADESH में हादसों से भरा रहा। करीब 25 लोगों के घायल होने की खबर भी मथुरा से सामने आ रही है। रविवार देर रात ये हादसा हुआ है और हालांकि देखा जाए तो हादसे के बाद पुलिस जांच में जुटी हुई है। मथुरा यमुना एक्सप्रेसवे पर दर्दनाक सड़क हादसा हुआ, जिसमें रोडवेज बस की डीसीएम से टक्कर हो गई। बताया जा रहा है कि ड्राइवर को नींद आने की वजह से ये हादसा हुआ है और करीब 20 लोग घायल बताए जा रहे हैं। वहीं मैनपुरी की बात की जाए तो यहां भी दर्दनाक सड़क हादसा हुआ। सभी घायलों को हालांकि इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है।